हेलो फ्रेंड्स विल्कम टू मैं चैनल ऐज बनाएंगे पिठे के सबजी पिठा जो पिठा है इसको हम आधा हाफ काट लिये हैं और पिठे को और बाकी पॉर्शन बाग में बनाएंगे पिठा को पहले काट लेंगे काट के इसको से चुड़ा चुड़ा बारीक काट लेंगे बारीक काटके धो के रेडी करेंगे और इसमें डालेंगे कोकोनट बनाते है पिठा को आधा बनाएं आधा बाद में बनाएंगे इसमें डालेंगे टमाटर काटाय में ओयल गरम करेंगे बेर लीप्स और रेड चीली इसमें डालेंगे क्षोग जबाद सब्सददी घुदिए ने ने ढार्त है sympathरा है औरे काना औरओिस कोस अजे हो दूझाले नाओिस पुकं आविसिका कैटा बोलता है ऐसलों अपल सादा या बनाइब बनाएं हल्गी पाराण डाले सॉल्ट डालें तो ढपके पकाएंगे थोड़ा सा ऑल पानी डालेंगे इसको कवर करके 10 मिनिट फकाएंगे 10 मिनिट हो चुका है अब देखते हैं इसका क्या पोजीशन है सब्जी पका है यानि इसको चेक करेंगे आपक चुका है यह लम लरा मॉप चुका है यह भी पुरा पप चुका है यह भी पुरा से मैस कर देंगे यह भी पुरा पानी सुगने तक विट करेंगे पेटा के सब्जी बनाने के लिए आप जो ज्यादा कम बीजा है उसका बीज कम है मुटा ज्यादा बीज बला आप उसको मत लीजिए क्योंकि पेटा के सब्जी ऐसी नरम होता है पर पकने में टाइम लग जाएगा अगर आप ज्यादा मोटा बीज वाला तो पतला बीजा बिना बीजा वाला होने से सब्जी में टेस्ट भी आता है और सब्जी जर्दी पक बीजाता है ज्यादा मूटा जो बड़ा-बड़ा लिटा होता है वो मुरब्बा के लिए सही रहता है और जो पतला पदा चुटा-चुटा एकदम नरम टब कर रहता है उसको सब्जी बनाइए उसमें वहुती तोस ही हैं डोशं शाम है, पाणि और थोड़ा है, अइसा तो ओससे पानी छोड़ता है है, कर जरुआ पड़े थोई धोड़ा छुआ है, यह पोड़ा बानी से पकेग argues यह पानी बानी वियकाँ पर छाएल जिर्च समय कोकणाल्इप, करीब ग्रेट किया हुआ कोकोनट डालेंगे इसको मैंने हाथ से ग्रेट किया है थोड़ा साल्ट डालेंगे आधा चमच छोटी आधा चमच डालने से भी बहुत है तो यह मैं तो वह श्यआ है तो फुर्ट अचेश में प्रद्शेुदम्यक्त तो यह में ख़र ज़ाया तो यह कले हैं तो यह दो आधा भी चाहिए तो इसमें टेस्ट को खूलके आएगा अब अगर चाहे तो इसमे गल हर न इसमे अजिए ड सकते हैं या तो चना ड से कर सकते हैं तो मदि' या ऐसे जो काला चना जो होता है वह भी आप डाल सकते हैं अब जैसे ऐसे भी टेस्ट आएगा उसमें हम यहां कोकोनट डाल के आज बना रही हूं बाद में आपको दूसरा टाइप का दूसरी दीन बनाएंगे तो उसको श्यार करेंगे अब थोड़ा पानी सुख जाए पुरा पानी पानी नहीं रखेंगे ग्रेवी नहीं रखेंगे सुखा सुखा सब्जी इसको अच्छा लगता है इसलिए इसको थोड़ा पानी सुखने तक वेट करेंगे तक पुरा इसके साथ मेल्ट हो जाएगा सुखार और नारियन तो इसको अच्छा लगता है खाने में पानी इसको पुरा सुख चुका है एकदम पानी सुख चुका है देखिए अब इसी पोजीशन में इसको ग्यास को आफ करते हैं जादा सुखाएंगे तो जल जाएगा इसको ऐसी बंद कर देंगे थोड़ा देर इसको प्लेसको पर छोड़ देंगे पड़ाई के गरम में पुरा पानी सुख कर लेगा सबजी मन के तयार हो गया अब इस साफ करने के लिए रडी है इसको रोटी परता है या लांच डिनार किसी से भी आप ले सकते हैं इसमें बहुत ही टेस्ट लगता है या नारी आल डाला है शिरे में एक पर कोरियंडा लीप्स नहीं डाल रही हो हो अगर कीजिए जादा मसाला की पी जड़रत नहीं होता है